अब आपने स्टार्ट कर रहे हैं लाइट का लेक्चर नंबर 03 जिसके अंदर आज अपन क्या पढ़ेंगे कि इमेज फॉरमेशन बाइए करवड मिरर्स ठीक है जैसा कि मैंने पिछले लेक्चर के अंदर आपको बताया था कि लाइट क्या होती है ठीक है इसके बाद अपने पढ़े थे कि मिरर्क्या होते हैं तैप्स में क्या होते हैं आज अपना उसी बेंब बारे में पढ़ेंगे कौन इस इस से होने वाली इमेज़् फॉर्मेशन ने ठीक उसका पहले अपने क्या करेंगे प्रेक्टिकल जनेंगे ठीक कि वह चीज हकीकत में होती है और फिसले लेक्टर्व मैं आपको बताया था कि इस सीज का मैं अगले दूसरी बात अपने प्रैक्टिकल में यह भी जानेंगे कि रियल इमेज इस उल्टी बनती है जब कि वर्चुल इमेज जीदी बनती है ठीक है इसके बारे में भी बात करेंगे और अलग-अलग परकार से अपने मेर में अपने इमेज बनाके देखेंगे कि हकीकत में इमेज क क्या कहना चाहते हैं और यह चेप्टर को क्या समझा रहे हैं अगर आपका पड़ने के चाह नहीं है तो प्याले वीडियो बंद कर देना भाई सबस् Fox पहले जानते हैं कि यह करड मीर भते हैं चुक्त है कडिर मेर बसी हुए के हुदि होदे है जिनकी रिफ्लेक्टिंस क्या होदी होती है यह से मिलेगा ठीक है ऐसे मिलेगे रिफ्लेक्टिंग सरफेस कैसे होगी आपकी करणा पार्ट वह से को अपना प्रतिमिम दिखता है अपनी जो सभी है वह आपको दिखती ठीक है तो वह रिफ्लेक्टिंग सर्फेस हो गई अगर है रिफ्लेक्टिंग सर्फेस प्लेन है एकदम सीधी है तो उसको अपने प्लेन मिर बोलते हैं ठीक है और बैसिकली क्या हो गया कि अगर यह जो कर कि जो पॉलिसिंग है वो मैं क्या कर दूं बाहर की तरफ कर दूंए से ठीक है यह पॉलिसिंग होगी समझ में आगी बात है और जो अपने पास रिफ्लेक्टिंग सर्फेस है वो ऐसे हो कवर्ड साइड में हो इस तरफ ऐसे ठीक है अब जो भी लाइट आएगी ना या फिर ज सिल्वरिंग या फैर offic onlyUP वह सकते हैं principe है यहां पर कोर्टिंग की होई होगी ठीक है और यहां पर मेंgg मीजड में और एक कासी होसकता है कि मैं क्या कर दूं जो मैं क्या कर दो पॉलिसिंग हैं और कि तरफ कर दो और ज्यूने को अपने यह दो कैस हो गए अगर क्या ह liberals होत गया कौन के मिरर हो गया समझ में आ गई बात यह कौन के मिरर है अगर क्या हो कि जो रिफ्लेक्टिंग सर्फेस है वो इसे बार की तरफ हो अगर अंदर की तरफ है ठीक है गुफा में गुफा क्या कार होता ना गुफा का इसा कार होता है अंदर की तरफ होता इसे ठीक है तो basically this reason के मैंने इसको koncakav mirror बोल आसमें क्या का मतलब क्या हो गया गुफ़यसाकार वो गया आप एपने image है वो यहां देखोगे इसVO कौक्तने डेंज से सब लिबार पमक 00620 जबकि यह वाला जो मेर रहा है इसके अंदर कै कि नरी का reflecting अब अपने परकार के का अपने पास मिरर हो गए ठीक है यह चीज़ अब अपन क्या करेंगे इसकी पहले image फौर मेंशन देख लिए देखते हैं कि इसकी इमेज कैसी बनती है एक इस नेचर नेचर की बनती ठीक है तो पहले आप यह चोटा सब प्रैक्टिकल बताते हैं आपको ठीक है वह प्रक्टिकल आप पूरा देखे उसके बाद माँ आपको बताता हूं कि अलग अनदर कौन के और कॉन्वेक्स किस किस परकार की इमेज भी है तो आप अपने प्रैक्टिकल देखते हैं इस चीज़ का ठीक है इसके अंदर अपन को क्या करना है कि कॉनके और कॉन्वेक्स मिरिजार को अपनों को क्या करना है यहां पे image formation करके दिखाने ही तो सबसे पहले मैं यहां पे phone cave mirror लूँगा ठीक है phone cave mirror basically मैंने आपको बताया था जिसके अंदर basically क्या होता है कि inner side के अंदर silvering की होती है ठीक है तो यहांपर क्या होरा है थो ड़ा बहुत क्या है कि अंदर की तरफ गुमाव है ठीक है जैसे केव होती है ना केव का मतलब समझता हूँ वह फॉफ आकार का ठीक blacks दो बैंसिकलि यहांपर आपको दिख रहा होगा कि यह गुफ स AKR है कि अंदर की के लिए बैसिकली आपको यह एक मिरर चाहिए होता है ठीक है और मिरर के अलावा आपको कुछ एक और समान की आशकता होगी ठीक है तो अब अपन क्या करते हैं यहां पर इमेज फॉर्मेशन करके दिखाएंगे ठीक है तो यह मेरे पास एक स्टेंड है जिसके उपर आप क्या समझ में आएगी ठीक है मैंने यहां पे कुछ see केंदर जानओंगी समझ में आंकी इपात है आप यहां पर क्या करना है मेरे को और काएं और देना है मूंचल इली हृइब इस कंडल मेरे को बर्न करवाना है ठीक है तो आप से यह इसा कुछ भी कर पहना करी Kenya चाहिए तो बि बेज़े ऑबजिक्ट बन जाएगा ठीक है अब अलग अलग जगहों पर मैं क्या करूंगा इसको रखके देखूंगा और इमेज कहां कहां बन रही है यह मेरे को जानना है समझ में आकई बात है अब देखो बैसिकली मैंने यहां पर क्या कर दिया है एक केंडल जला के मालों म मेरे को बैसिकली इसकी इमेज बनानी है ठीक है यहां से क्या होगा यहां से लाइट है वो बैसिकली इस कौनके मिरर पर पड़ेगी और कौनके मिरर के उपर पड़ने के बाद इसकी इमेज बनेगी ठीक है इमेज इसके बीच में ही बनेगी ठीक है इस रीजन के बीच में आपकी image बनाएंगे ठीक है अब image बनाने के लिए मेरे पास यहां पर एक screen है ठीक है यह एक screen है और इसके उपर मापको image बना के दिखाँगा समझ में आगई अब देखो अब अपने देखते हैं कि image है इस पर basically screen है ठीक है और इस screen मैंने का था कि जो real image होती है वो leas chemical Shamika स्क्रीन के उपरườhr al come생 कर सकते अभी स्क्रीन के उपर आपको पॉपटेंड आ तो देखते हैं यह मैंने यहाँ पर इप्जेक्ट रख दिया। इससे क्या कोगी यहाँ पर रिफलेक्स नोगा और रिफलेक्शन होने के वाद आपको यहां पे क्या मिल जाएगा मिल जाएगा का डीका अब देखो स्क्रीन के ऊपर parameters करने वाले इमेज कौन सी ही तकह यदिए बिधिया यह ने बताया था देखते हैं कहीं पर बनती है क्या यह देखो साइद आपको ना दिख रही हो ठीक है तो मैं थोड़ी लाइटिंग है वो आपकी ओफ कर देता हूँ आप देख रही है यह देखो यहां पे इस पॉइंट पे आपको क्या दिख रही है इमेज दिख रही होगी ठीक है इमेज दिखेए नदेख अब एकदम क्लियर इमेज दिखे रही है एकदम चोटी इमेज दिखे यह इन ने रही है अब यहांपए देखो जैसे जैसे मैं यहाँ पर क्या करूंगा इसे मोमबटी को अगे ले कियाूंगा, ठीके, मालनो मैं ने मोमबटी को उठाके और यहां लाकर छोड़ दिया, ठीके, अब देखते हैं, इसकी image आपके कहां बनती है, यह देखो, इमेज अभी भी चोटी बन रही है ठीक है इमेज अभी भी चोटी बन रही है और स्क्रीन के उपर आप ला रहे हो इस चीज़ को ठीक है स्क्रीन के उपर ला रहे हो इसका मतलब क्या हो गया रियल इमेज है अच्छा मैंने एक बात भी बते थी कि रियल इमेज हमेशा उल्टी बनती है देखो मौमबती सीधी रेकिए पर इमेज कैसी बन रही है उल्टी बन रही है यह चीज देख पा रहे हो क्या आप ठीक है अब मानलो मैं इसको क्या करता हूँ थोड़ा और आगे लेके आजाता हूँ तो बैसिकली अब आपके देखो लाके छोड़ देता हूँ ठीक है तो बैसिकली जो आपकी इमेज है ठीक है वो यहां बनेगी लगबग इसके पिछे की तरफ आपको यह दिखाई देगी ठीक है यहां पर इस जगहें पर आपको इमेज दिखरी होगी ठीक है तो यह हो गया फंडा अब जैसे मैं मानलो यह यहां पर रखके छोड़ देता हूं तो इमेज काफी बड़ी बन जाती है ठीक है और इसको आप स्क्रीन के उपर नहीं ला सकते है ठीक है पर बनेगी यहां पर क्या होगी इमेज तो बनेगी अब मानलो मैं इसको आगे और किसका देता हूं तो अब यहां पर बैसिकली क्य ठीक है यानि कि आपको स्क्रीन के उपर नहीं मिले इसका मतलब क्या हो गया वर्टुल मेज मानलो मैं इसको यहां लाके छोड़ दीता हूं ठीक है अगर आपको देखो जैसे मैं इसकी एकदम पास लेका आता हूं तो आप यहां पे इसकी इमेज बनती हुई देख सकते हैं औ पर अब स्क्रीन के उपर नहीं मिल रही है और apologies मिल रही है पर बहुत बड़ीCalश मिल रही है ठीक है तो यह Basic आपके यहां पर फंडा हो गया यह चीष समझ रही हूं ठीक है तो यह Basic आपका क्या होगा Concave Mir isolag package Mirror से image formation आपकी यहां पर complete होती है ठीके अब अगर मैं बात करूँ कॉन्वेक्स मिरर की तो कॉन्वेक्स मिरर मेरे पास यह रहा है ठीके और कॉन्वेक्स मिरर में यह बाहर की तरफ आपको क्या दिख रहा होगा ऐसे दिख रहे हैं ठीके यह जो आपकी डिफलेक्टिंग साइड हो थोड़ी क्या हो यह बाहर क तरफ आई हुई है ठीक है और इसको मैंने क्या नाम दिया था ठीक है तो ये मेरे कॉन्वेक्स एक मिरर है और कॉन्वेक्स मिरर को मालों आगर यहां रख देता हूं तो यह हमेशा दसी इमेज बनाएगा और कभी भी आप इससे बनी इमेज को किसके उपर नहीं रख सकते बै इमेज दिख रही होगी और एकदम सिधी मेज दिख रही होगी ठीक है मिरर के अंदर मिलेगी स्क्रीन के उपर नहीं अब मिरर के अंदर नहीं मिल रही है इसका सुरी यह आपके स्क्रीन के उपर नहीं मिल रही है इसका मतलब क्या होगा यह रियल इमेज बैसिकली रियल इ यहां पर आप देख सकते हो ठीक है यानि इमेज जो बन रही है वो सिधी इमेज बन रही है यहां पर और स्क्रीन के अपर नहीं मिरर के अंदर बन रही है इसका मतलब वर्चुल इमेज है और वर्चुल इमेज इस हमें सा सिधी होती है ठीक है तो यहां से आप देख सकते हो क कोई भी प्रकार का आप यहां पे image screen के उपर नहीं ला सकते हैं देख लो, यहां कहीं पर भी image नहीं बन रही है जब कि वहां बन रही थी screen के उपर यहां पे image नहीं बन रही है screen के उपर image नहीं बन रही है इसका मतलब यह virtual image है ठीक है और इसके बाद आप आगे का वीडियो कंटिन्यू करें तो प्रेक्टिकल देख लिया बड़ी हत्रीके से एक दम समझ में आ गया होगा अब वो जो केस आपने अभी देखे हैं कि मौमबती की जो लो है ठीक है उसकी इमेज अलग अलग साइज की बन रही थी ठीक है कॉनकेव मीरर और एक क्या होगे अपने पास है कॉन्विक्स मीर ठीक है दो अलग अलग अपरकार के अपने मीर पर दो अब अपन देखते हैं के बीच में जो इमेज फॉर्मेशन बनी है वो किस किस परकार से बनेंगी कॉनकेव तो मैंने बताए दिया कि सिर्वात में कि जो सिल्वरिंग या फिर एलुमीनियम की जो कोटिंग होती है वो अंदर की तरफ होती है और रिफ्लेक्टिंग सर्फेस बाइर गी तरफ होती है ठीक है यह चीजी अदेखो सबसे पहले अगर इमेज पॉर्मेशन की बात करें तो इमेज फॉर्मेशन ने पल्सृट मेघी अभी भी जितनी वह देखी थी क्यों पल चाहिए अपने ओब झालब लूभ नहीं रिए इंवर्टी इमेज स्थी घी में आपने ओब्जिक्ट तो मोंबती की लोग एकदम सिध्य थी फिर भी क्या हो और था वहांपर कि जो मेज हो उल्टी बन रही ए टी थी थ ठीक है तो बैसिकली क्या हो गया कि रियल मेज बन रही थी यानी स्क्रीन के उपड़ उसको प्न उप्टेन कर रहे थी ठीक है Concave के केस्ण में और साथ एसाथ में इमेज कैसी बन रही थी इनवर्टेड उल्टी बन रही थी ठीक है यह चीज़ है प्लस यहां पे जो साइज था वो कैसा था आपको स्मॉलर भी मिला साइज आपको स्मॉलर भी मिल रहा था और साथ एसाथ आपको स्मॉलर के साथ क्या मिल रहा था यहां प है मिल गए ठीक है तो smaller साइज भी मिला आपको सेम साइज भी मिला और लार्धर साइज मिलाख यह किसके साइज जा इमेज के साइज है तो मॉमबती साइज है जो मिमळ्यों की बन 288 भी बराबर भी बने टी और बड़ी मेरी थी ठीक है लास्ट में एक केस में डिसकसि किया था जा बी मोवबती वाले केस में प्रैक्टिकल में कि अगर आप मौमबती को एकदम पास में ले कि आ जाओंगे तो क्या होगा वहाँ पे मेर ये वह कैसी बन गई थी वर्चुल बन गई थी यानि फिर उसकोॉप heroin के ओपर नहीं ला पा रहे थे और साथ-साथ में यहां पर क्या हो गया था अपने पास Torah a image ऐ वर्ड्पेयल का माडना हो गया Screen के ओपर नहीं mirror के अंदर देखा था अपने ठीक ए यह चीज़ आपको इंसाइड दा mirror दिखी ठीक है और प्लस में वर्ट्वल और इंसाइड दा मीरियर रोने के साथ साथ image कैसी बन रही थी सीधी बन रही थी या फिर अप्राइट इमेज बन रही थी ठीक है तो यह image formation आपने कहां देखा था कॉन के के केस में ठीक है पर अंतु साथ साथ आपने यहां गोर किया होगा कि वर्ट्वल इमेज कैसी बन रही थी लार्जर देन ऑबजेक्ट है ऑबजेक्ट से काफी बड़ी में इन्वर्टेड यह सेम साइज using और अगर आपको उल्टी मेंज रियल मे मिया चाहिए तो रहर सोटा साइज मिल आद बराबर साइज भी और बड़ा साइज मिल ठीक है प्रबतों अगर आपको क्या चाहिए और और यहां पर वर्चोल इमेर्ग बन रही और और सीढ़ी मेज़ बन रही है इसलिए अपनों को सिद्धी मेज αλλά स्होटी मेुल पाह themes तो इसलिए अपना आते हैं आते हैं आपने कॉनिक्स में देखा हुगा कि कोई भी मेज़ मेज़ वहां पर रीयल नहीं बन लिए थी तो विर्ट्वल इमेज है या फिर अपराइट इमेज आपको मिली वहां पर दूसरी बात है साइज था वह किया था साइज यहां पर था समोलर देन अब्जिट औब्जिक्ट से साइस था और के साथा था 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 ठीक है तो अब या फिर अप्राइट ठीक है प्लस यहां पर और आपको क्या मिला था वहां पर जो साइज था इमेज जगा वो कैसा था सेम एज ओब्जेक्ट ठीक है ओब्जेक्ट के इतना ही था तो बैसिकली आपको हर प्रकार की image अगर बनने को बोलता है mirror की साइटा से तो आप कोई सी भी image बना सकते हैं अराम से ठीक है आपको real images यानि उल्टी image चाहिए और आपको screen के ओपर चाहिए हर परकार की size मिलेगी smaller भी same size भी larger size भी ठीक है और साथ ये साथ अगर आए आपको image virtual चाहिए और सीधी image चाहिए और बड़ी image चाहिए तो आपको कहा आना पड़ेगा कौन के mirror के और एकदम object को इसके पास लाकर ठोड़ना पड़ेगा ठीक है next जो कहता वो था convex mirror में convex mirror में virtual image मिल रही थी यानि screen के ओपर नहीं ला सकते और erect है सीधी image कैसे प्राप्त करें तो आपको plane mirror से मिलेगी ठीक है तो यह बैसिक आपका फंडा हो गया तो पहले आप एक नोट कर लिजिए फिर अपना के चलते हैं तो कर लिजी तो नोट कर लिया आज का लेक्टर बड़े यहीं समाप्त करते हैं और next lecture के अंदर यूजेस देखने पड़ेंगे ठीक है कि और क्यूंसे इजंड कहां कहां आता हूँ ठीक है देली लाइफ लाएफ के अंदर आप देखते हैं वह लग़व परकार के मिरर दिखते हैं तो कोनके और कॉन्वेक्स मिरर के यूजेस देखेंगे next video के अंदर ठीक है तो तब